हलो, आज मैं आपको डिप्रेशन के बिमारी के बारे में बताने वाला हूँ डिप्रेशन के उबर काबू कैसे करें आज दुनिया में कम से कम 15% लोगों को मानसिक बिमारियां हो रही है और ऐसा भी रिसर्च जो मालूमात हुआ उसमें खाना जाता है कि चार में से एक वेक्टि को अभी डिप्रेशन होगा लहर चार के पीछे एक वेक्टि को डिप्रेशन होगा कितना बड़ा रूप यह भीमारी धारन कर लेगी आने वाले कुछ साल में यह आपको इसकर से मालूम पड़ेगे डिप्रेशन जो है उसके दो परकार है पर एक है निरॉटिक डिप्रेशन और दूसरा है अंडोजनस डिप्रेशन या सायकोतिक डिप्रेशन अब इसे अंडोजनस डिप्रेशन क्या है और साइकोकिक मतला ईन्डोजनस और साइकोकिक प्या है यह मैं data आपको बताँगा, तो पहले में आपको बताँगा, निरोटिक डिप्रेशन के वाज़, निरोटिक डिप्रेशन जो है, ये बहुती कम मात्रा का डिप्रेशन रहता है, मतलब उसमें उदास इनता कम रही है, नर्वसनेस कम रहता है, मूर्जो डाउन रहता है डिप्रेशन मे वो डाउन उतने रहता नहीं है तो यह जो वेक्ति है neurotic depression वाला मतलब कम मात्रा का depression वाला neurosis वाला तो वो उसको शाम को ज़रा depression ज़्यादा मालो होता है सुबह उसको अच्छा लगता है और उसको कभी-कभी रोन आएंगा कभी काम करने की इच्छा नहीं होंगी भूख भी थोड़ी बहुत कन हो जाती है नीन पूरी अच्छे आती नहीं है और यह जो neurotic depression है इसको reactive depression भी कहां जाता है तो यह depression वातावरंड में कोई घटना हो गई उसके वज़स से होने की जादा संभावना है मतलब exam में fail हो गया परिक्षा में fail हो गया या कोई relationship में रिष्टे में कोई problem आगया टूट गया रिष्टा या बच्चा fail हो गया या कहीं business में loss हुआ या किसके मुर्ट्य हो गई कुछ न कुछ न कुछ न कुछ भाता हो गया में problem आ गया तो उसके वज़ासे इसको वेक्ति पहो depression आता है आज तो हमें कितनी सरी इसे बात है मतलब बहुत सरी इस बात हैं कि जिसमें हमनो tension आता है तनाव आता है और तनाव ही एक depression का पेरन रोसे कि तो कभी सारी बाते हैं, बाते हैं कि मोबाइल का काम नहीं करना अमरे लिए टेंशन का हो जाता है, मोबाइल चलने रहा है, या घर का फ्रीज बराबर चलने रहा है, ठंडा पानी नहीं मिल रहा है, तो अमरे लिए टेंशन का हो जाता है, तो इसी कभी सारी बाते हैं कि जिसम फिर उनके लिए meditation का उप्चार है counseling है और सम्नों उप्चार है मतलए hypnotherapy या hypnosis है जिसमें हम उसको hypnotize कर लेते और hypnotize करके उसको relax करके उसके subconscious mind को suggestions देते और subconscious mind को suggestions देके उसका जो nervous में से वो हम दूर करते तो वो वेक्ती हमारे क्लिनिक में आता है वहाँ hypnotherapy या hypnocounseling कर लेता है या फिर धर में उसको बोलते कि भर में जाके practice करो और कुछ मामुली सी उसको दवाईयां भी देते हैं यसे उसको नीद ने आई तो कुछ दवाई देना तो यह हो गया neurotic depression या reactive depression reactive मतलब कुछ कारण की वज़े से ये व्यक्ती में react कर दे फिर दूसरा जो depression है उसको बलते है psychotic depression या endogenous depression अब यह गंभीर प्रकार का depression या nervousness है या mood disorder इसमें होता क्या है कि इसमें रेक्ती का बहुत जादा दुख लगता है फिर स्मस्ताने की रेक्ती इतना दुखी क्यों है तो बहुत दुख हो जाता है लो नाँगाता है बार-बार-बार-बार भूख नहीं लगती है, सुभव उटने से उसको इतना डिप्रेशन लगता है, उटे ही, सुभव एक तो उसको आपको नीन नहीं आती है, या थोड़ी बहुत घंटा तो होंटे नीन लगती ही, उसको लगता कि अपको नीन नहीं नहीं आती है, और सुभव उटे उसको डिप कुछिशी करने की कोशिच भी करने हैं, तो यह बहुत घंबिर शरुप का मतलब वीमारी हो जाते हैं, तो उसके उपर हमको ज्यादा ख्याल देना पड़ता है, तो इसमें कुछिशी के विचार, भूग नहीं लगना, उससे वजन कम हो जाना, पर काम करनी की इच्छा नहीं ह उदास क्यों हो जाते हैं, कभी-कभी यह लोगों को ऐसा जाता, रसलेस्नेस, घबराट, बेचेनि, ऐसी होती, इदर से उतर, उतर से उतर जाते हैं, और कुछ लोग तो बेड़ के उपर से उत्टें नहीं हो, इतना जाता, सीरियस डिप्रेशन हो जाता है, तो यह जो में होता है, ब्रेन में होता है, यह जो लेवल्स है, यह लेवल्स, केमिकल्स की हमारे ब्रेन में कम हो जाती है, और कम होने के कारण से लोगों को यह डिप्रेशन होता है, तो एक यह लेवल्स कम होने का कारण, दूसरा टेंशन की वज़े से, इसरा बहुत जाना गहरा कोई प्रॉब्लेम हो गया, एकदम अपने पार्टनर की, लाइप पार्टनर की डेफ हो गई, पती की या पतनी की डेफ हो गई, या घर में बहुती इंपॉर्टन गत्ती एकदम सब्लमी मर गया, तो उस समय हो जाता है, या कभी-कभी जैसा लेडिस में है, अकसर दिखा जाता है क बच्चा पैदा होने के बार में, तो स्पार्टम, वहाँ ही डिप्रेशन दिखाए लेता है, तो ऐसे जगर, काफी सारे लोगों में ऐसे डिप्रेशन है कि भी और वो गंबिर रूप धारन कर लेता है, अब इसका जो इलाज है, वो इलाज है दवाईयों का, में लूप, और दवाईयां जैसी serotonin, noripinephrine, dopamine कम हैं, तो वो लेवर्स बढ़ाने की दवाईय हम देते हैं, और वो दवाईय जो है, उसका असर आने को कम से कम 2-3 हफते लग जाए, हम को ये, मतलब पेशेंट और इसको बोलना पड़ता है, कि हम दवाई तो दे रहे लिखे, मगर इसमें क कुछ ना कुछ टाइम लगेता है, लग दो-तीन हपते लगेंगे, आराम आने कुछ, तो आपको सबूर घेरा गटना चाहिए, तो वो है, तो बाद में उसको साइको थेरपी जो, मांसोग चाहिए, उसका इलाज कांसलिंग से होता है, पर कॉगनेटिव बहर से इसका करते हैं, अभी RDMS करके एक नहीं मशीन आई हुई है, तो मशीन से इलाज होता है, तो काफी सारी है, मैं काफी बाहर हिप्नोसिस, दवाई के साथ साथ यूज करता हूँ, जिसमें हम पेशन को हिप्नोटाइज करते हैं, उसका जो बाहरी मन है, इसको थोड़ा धायवर्ट क अ कटरके इरे अक शकरके सबकॉंसमीन को सूचना देते हैं, उसका डिप्रेशन देरे देरे निकाल जाता है, इसमें यह दिप्रेशन थो है, कुछ वोगों के एक बार आणे के बाद में कोई ती क्टी ठीक हो जाता है, तो कुछ लोगों को साल, दो साल, तीन साल के बाद म या कुछ लोगों को कभी मैनिया का दोड़ा आथा, डिप्रेशन के बाद, मैनिया मतलब एकदम उनमा था, हरशवाई और उसमें बहुत ही हाइपर होना, और गुणना, पिनना, बाते करना मतलब इससे एकदम उल्टा, तो फिर यह जब मालूम है कि यह बैपोलर डिसॉर्ड है, मतलब डिप्रेशन मैनिया, ऐसा हो रहा है है, तो फिर उसको मूर स्टैबिलाइर रहती है, मतलब भावना संतुलं करने की दवाई, वो अलग से आती है, तो वो उनको देना पड़ी दवाई, जिससे भावना ऊपर-मीची जो होती है, वो होंगी बावना, तो इस तरह क इलेक्टरिक शॉक भी देना जुरूए होता है, और इलेक्टरिक शॉक अभी तो नहीं तरीके से हम जब देते हैं, तो हम पेशन को सुला कर रखते हैं, उसको एनिस्थेशा देते हैं, और राइसेशा देने के बाद में उसको परेंग से करन दिआ जाता है ब्रेन तो ना व्हां पेशन को मालूम होता हैं कि दिया गरकर या उसके एवे इसको मालूम ने होता है मतलग अभी अच्छी परसेजर आईगे कि कोई चिलनाना चिखना कुछ ने होता है शांती से होता है और उसमें एक दो-चार इलेक्रिक शांट दिने के बाद में वो प्रिशन अच्छा होता है तो इस तरह की भीमारी है आप आपके परिवार में आपके जाने पहचाने लोगों में ऐसा आपको कभी भी दिखाई देता है क्या जैसी है कि कुछ भी कारण में इतना सारा टेंशन है कि छोड़ी बात के ऊपर डिप्रेस हो जाते हैं तो यह आपको सजक रहना पड़ेगा आपके परिवार में आपके जान बैच्छान लोगों में यह आपको डिप्रेशन लगता है तो इसका इलाज करना जरूरी है यह तो भी खुदकुशी विचार उसको आते तो फिर तो अरजन लाना जरूरी है आपको इसके बारे में और जानकरी चाहिए तो हमारी वेबसाइट है, उसको आप विजिट कर सकते हैं, या यूट्यूब के ऊपर काफी सारे में वीडियो जाले वे, आप वो भी देखो सब्सक्राइब करो, फिर फेस्बूक के ऊपर हमारा पेज है, उसको भी आप देखो ल So, thank you very much, bye-bye.